हलो दोस्तो वेलकम टू मैं चैनल दोस्तो आज की वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ हाउ टू डिलीट सोनी प्लेस्टेशन अकाउंट दोस्तो अगर आपको सोनी प्लेस्टेशन अकाउंट डिलीट करना है किसी भी रिजन्स की वज़े से तो कैसे करना है और उसका क्या प्रोसेस है आज की वीडियो में यही बताने वाला हूँ तो वीडियो को एंटक जरूर देखिए और अगर आप चैनल पे न्यू हो तो सबस्क्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाए ताकि ऐसी helpful वीडियो सबसे पहले आप देख सको यहाँ पे मैं आपको ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिससे आपका सोनी प्लेस्टेशन अकाउंट डिलीट होगा जीमेल के तुरू तो अपने मूबाइल में आपको यहाँ पे जीमेल ओपन कर लेना है उसके बाद कमपोज इमेल पे क्लिक करना है एक इमेल लिखना है हमको सोनी वालों को जिससे आपका सोनी प्लेस्टेशन अकाउंट डिलीट हो जाएगा तो यहाँ पे मैं स्टेप बाइ स्टेप बता रहा हूँ सबसे पहले आपको अपना नाम लिखना है जो आपका सोनी प्लेस्टेशन के इसमें यूजर नेम रहता है वो ही आपको लिखना है यहाँ पे मैंने लिख दिया है अपना नाम उसके बाद आपको स्पेस देना है और अपना रेजिस्टर मूबाइल नमबर लिख देना है उसके बाद दोस्तों आपको फिर से space देना है और यहाँ पर आपको request लिखना है अब request में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो मैं आपको बता रहा हूँ लिखके same to same आपको वैसा ही copy करना है तो आपका sony playstation account delete हो जाएगा यहाँ पर मैंने लिखा है please delete my sony playstation account आपको इतना ही लिखना है दोस्तों यह लिखने के बाद हो जाएगा तो उपर subject दिख रहा है तो subject में आपको वहाँ पे भी थोड़ा सा लिखना है जो मैं आपको बता रहता हूँ क्या लिखना है आपको direct लिखना है sony playstation account delete request शिरिफ इतना लिखना है आप उसके बाद ऊपर email id डालना है आपको sony playstation की जो आपको official website से मिल जाएगी मैंने इसलिए नहीं डाला है क्योंकि जो gmail id है वो update होते रहती है तो आपको वहाँ से email id ले लेना है copy paste कर लेना है और यहाँ पे select करके यह arrow पे click करके आपको send कर देना है जब आप send कर दोगे दोस्तों तो आपका 72 hours में आपका sony playstation account delete हो जाएगा तो दोस्तों इसी तरीके से आपको delete करना है एक gmail के तुर वीडियो अगर अच्छी लगी तो like कीजिए share कीजिए और मेरे channel को subscribe कीजिए